Hi Momies and Daddy, Welcome back to my channel Mom's and Baby Life Friends, जैसा कि आपको पताए कि मेरे इस चैनल पे Mom और Baby से लेलेटर जितनी भी चीज़ें वीडियोज हैं वो मैं बनाती हूँ अपने इस चैनल में बहुत जादा important topic है कि क्या बेबी को Pampers पहनाए रखना चाहिए उससे रहसे साते हैं तो क्या यह problem सही है यह नहीं सही है और क्या बेबी को हम 24 hours Pampers पहना सकते हैं कि नहीं पहना सकते हैं तो friends आज मैं यह जो आपकी problem है उसको पूरा एकदम बताऊंगी आपको कैसे पहनाना चाहिए कौन सा Pampers में यूज करना चाहिए और बेबी के recording क्या यह सही है नहीं सही है तो मेरा पूरा वीडियो देखिएगा इसके पहले यह आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइ और पहले तो मैं आपको यह बता दू कि बेबी के लिए कौन कहता है कि Pampers सेफ नहीं है और मेरा ऐसा मानना है कि बेबी के लिए Pampers बेस्ट है क्योंकि जब बेबी पैंपर लेता है अगर आपको विंटर सीजन चल रहा है तो कोई बात नहीं है अगर आप उसे पैंपर ना मैंने इसे खुद चेक किया है बेबी तीन या चार बार यूरीन पास करता है उसके बाद भी पैंपर का जो एरिया है वो पूरा सूखा रहता है और आराम से आप दो बार जो है डाइपर चेंज करके बेबी को इसली वह आपको उठाएगा भी नहीं क्योंकि बच्चा जब दो कि मैं आपको आज बता ओड़ू कि रैससे क्यों पढ़ते हैं उसके रेज़न होते हैं कि आपने कौंपनी का प्येंपरerson करना के दिया है तो हर कंपनी अपन धीन पर Balkan बनाने लिए नहीं चीजह कर रही है तो ऊए से प्रेस है आथे जुए में उट्था的 Per aún जाते हैं क लोगों को लगता है कि यह कंपेसे में चलो इसी ले लेते हैं तो वह क्या होता है कि वह बेपर एक बार यूरुन पास करने के बाद वह पूरी तरीके से सुखता नहीं है इसी आप बोलते हैं कि आपको बता दू कि अपने बेबी के लिए जो यूज करती हूं पैमपर अगर क बहुत सारे लोग यूज़ करते हुए तो मैं यह पैमपर जो अपने बेबी के लिए यूज़ करती हूं तो यह बेस्ट है अगर आप देख सकते हैं और यह मैंने जो यूज़ के है क्योंकि मेरा न्यूबॉर्ण बेबी है तो यह 5 kg तक बच्चों के लिए बेस्ट होता है त इसके लिए कौन सार मेडियम साइज चूस कर लेते हैं जबकि उसके लिए स्माल साइज होना चाहिए एक न्यूबॉर्ण बेबी काता है पर स्माल बेबी काता है 6 kg से उपर होता है फिर मेडियम आता है जो 12 kg तक के बच्चे होते हैं तो मतलब उसकी वेड के गौर्डिंग क्योंकि उसको क्या होता है कि उसको आपने पैंपर बहुत बड़ा पैना दिया है तो उसका जो यूरिन है वो बाहर की और आ जाता है जो हमें पता नहीं चलता है या फिर बहुत ज़्यदा छोटा पैना देते हैं जिससे बेबी अनकमफोड़िबल फिल करता है उसको क्या ह तो फ्रेंस एक चीज आपको यहां पहों घुए कि अगर आपके बेबी को रेशित हैं फ्रेंस नहीं आपको यहां बताना चाह कि जब बेबी को उसे बिल्कुल पहना है तो अगर आपको बेबी गीला है तुनन नहा के आया है तो आपको बिल्कुल भी उसको पॉडर डाल करके पैमपर नहीं पहनाना है इसके लिए आपको क्या करना है अगर आप चाहें तो मार्केट में बहुत सारे देख सकते हैं अच्छी कंपनी के आपको कोकोनट ओयल ले ले मैं अपने बेबी के लिए इसे यूज करती हूं आप इसे चाहा तो यूज कर सकते हैं नहीं तो आप जो है डाइपर की क्रीम आती अगर आप देखें पैमपर के लगाने से पहले आप उसकी क्रीम मार्केट में है एक अच्छी कंपनी का आप ले सकते हैं हिमालया की भी आत मैंने अभी पहले भी बताया आपको कि winter season आने के बाद क्या होता है कि baby अगर मान लीजिए वो नहीं रोता है तो हमें पता भी नहीं चले क्योंकि हम उसको पूरी रात नहीं चेक कर सकते हैं और उसको सुबा cold की problem होनी ही है तो यह जो problem है अगर आप बार बार या फिर आप उसके साथ जगी है आप एक option तो आपके पास यह है कि आप पूरी रात उसके साथ जगी है जो impossible है यह हो नहीं सकता है तो आप अगर बेबी को dapper पहनाते हैं तो आप एक बार देखिए अगर आ 5 times भी करता है और बहुत सारे ऐसे बेबी होते हैं जिस सिर्फ 1 या 2 या 3 बार ही सिर्फ यूरिन पास करते हैं तो आपको पहले ही अपने बेबी के बारे में पूरा आपको खुद का experience होना चीज इस चीज में कि वो कितनी बार यूरिन कर रहा है तो अगर आपको बेबी 3 य तो आपको उसको यूज करते रहना है कि या अभी वो जो है कम से कम विदन 1 आवर या 2 आवर तक चल सकता है तो यह चीज आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी होगी और पैमपर में भी आपको इस चीज बता दें जब बहुत ज़दा एक्सेस उसमें यूरिन हो जाता है तो बेबी को पैमपर पहनाना 24 आवर अच्छा है डॉक्टर कहीं नहीं बोलते आज कल न्यूबॉर्ण बेबी होस्पिटल में होता है उसके तुरंद बादी डॉक्टर उन्हें जो है पहना देते हैं पैमपर वगेरा अगर वो सेफ नहीं हो तो न्यूबॉर्ण बेबी को क्य आप चाहे तो यूज कर सकते हैं मार्केट में जैसे मैंने इसे यूज किया है जो है प्रॉक्टर लैंड गैमबल का यह पैमपर से यह 24 आवर्स तक सूखने की छंता रखता है तो आप चाहे तो अपने वेवी के लिए यूज करते हैं जैसे कि आपको पता है कि मेरा जो पैमपर्स पढ़ गयते हैं तो आप चाहे तो जब भी ओफर हो तो आप इकट्थे भी ले सकते हैं क्योंकि और एक चीज और आपको बता दूँ अब मैं आपको डिफरेंस दिखाना चाहूंगी कि लोग बोलते हैं कि एक जैसे यह पैंड के जैसे आता है पैमपर्स आप द इसे ही चूस करते हैं तो क्योंकि यह मैं आपको इसलिए बोलूंगी कि अगर बेबी ने पौटी कर रखी है तो आप उसको जैसे नीचे के रुटानेंगे उसके पूरी लग में लगता हुए चलाएगा और पूरा फैल जाएगा और इसमें क्या बेस्ट रहता कि अगर बे आप बेबी को पैमपर्स पहना सकते हैं यह सारी सवधानिया आपको ध्यान में रखते हुए आगे चीजे करनी है तो अभी के लिए बस इतना ही मिलेंगे अगली वीडियो में ऐसी नहीं नहीं वीडियो देखने के लिए मेरे चैन को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो अ अबाए टेक क्या और लव यू वाल